तो आज हम बना रहे हैं तिलकुट का प्रसाद, जो कि संकट चौथ, अगर आप व्रत रखते हैं संकट चौथ का तो उस दिन ये प्रसाद बनाया जाता है, जिसे तिलकुट चौथ भी कहा जाता है। तो मुझे यकीन है आपके घरों में नहीं बनती होगी, अगर नहीं भी बनती है तो सर्दी में तिलों का बहुत ज़्यादा यूज़ बेनिफिट रहता है। तो चलिए बनाते हैं। ये लिए हैं मैंने ब्राउन तिल 500 ग्राम लगभग, यानी भूरे वाले तिल, जिनको हम भून लेंगे मीडियम सी आंच पर, बहुत तेज़ ना कीजिएगा क्योंकि इससे हैं जो तिल जल जाते हैं। अच्छे से भूनते जाएंगे इसको। और आप यकीन मानिए ये अदरवाइज़ अगर आप प्रसाद की तरह भी बना रहे हैं या ठंड से बचने के लिए भी बना रहे हैं ना, तो बहुत ज़्यादा अच्छे बनते हैं, टेस्टी बनते हैं और प्रसाद का तो अपना महात्म है ही। तो ये देखिए अब लगभग तिल मेरे भुन चुके हैं। तो अब मैंने परात में निकाल लिया। इनको ठंडा होना रखेंगे क्योंकि गरम-गरम ये तेल छोड़ देंगे। तो ये देखिए ठंडे हो गए हैं। मिक्सर जार में शिफ्ट किया है। इसको बिल्कुल बारीक नहीं पीसना है, थोड़ा दरदरा सा पीस लिया है। तो ये देखिए बिल्कुल पीस लिया है। तो इसमें हम चीनी नहीं डाल रहे हैं, इसमें हम डाल रहे हैं शक्कर। 500 ग्राम है मेरा ये लिया हुआ मैंने जो तिल हैं, और मैंने लगभग 350 ग्राम ही शक्कर डाली है। आप अपने अकॉर्डिंग शक्कर डाल सकते हैं। तो इसको पहले यहाँ पे अच्छे से शक्कर को मिक्स कर लेना है। फिर मैंने एक बार फिर मिक्सर जार में घुमा लिया है इसको, ताकि शक्कर है जो वो बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए मैंने ये देखिए इस तरह से बन गया। बहुत अच्छा लगता है, बहुत टेस्टी बनता है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको संकट चौथ की बहुत सारी शुभकामनाएं। Thank you.